नमस्कार, सत्याग्रह डॉट कॉम पर आपका स्वागत है। मैं हूं ज्योत्सना श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं दिनमान। आइए देखते हैं आज के प्रमुख समाचार।
केंद्र सरकार से बाहर आने के बाद अब टीडीपी एनडीए भी छोड़ सकती है। फैसला लेने के लिए आज पार्टी की बैठक। विक्रम मजीठिया को ड्रग तस्कर कहने के लिए अरविंद केजरीवाल ने माफी मांगी, कहा आरोप बेबुनियाद था। तमिलनाडु में एक और पार्टी बनी, टीटीवी दिनाकरन ने अम्मा मक्कल मुनेत्र कड़गम का ऐलान किया। हरियाणा में बच्चियों से बलात्कार पर मौत की सजा के प्रावधान वाला विधेयक पारित। और रूसी जासूस की हत्या की कोशिश को लेकर अब अमेरिका, जर्मनी और फ्रांस ब्रिटेन के साथ आए।
सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे हैं दिनमान। अब समाचार विस्तार से। केंद्र सरकार से अलग होने के बाद तेलुगु देशम पार्टी अब एनडीए से भी अलग हो सकती है। इस पर फैसला करने के लिए टीडीपी प्रमुख एन चंद्रबाबू नायडू ने आज पार्टी के पोलित ब्यूरो की बैठक बुलाई है। पार्टी ने वाईएसआर कांग्रेस द्वारा आज संसद में लाए जाने वाले अविश्वास प्रस्ताव का भी समर्थन करने का फैसला किया है।
चंद्रबाबू नायडू गुरुवार को दिल्ली में अपने सांसदों से मिले थे। इस दौरान उन्होंने आरोप लगाया कि केंद्र सरकार आंध्र प्रदेश से किए गए अपने वादे पूरे करने में विफल रही है। उनका ये भी कहना था कि इसके बजाय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राज्य में सक्रिय पार्टियों को आपस में लड़वाने की कोशिश कर रहे हैं। आंध्र प्रदेश के लिए विशेष राज्य के दर्जे की मांग पर टीडीपी के दो सांसद 8 मार्च को मोदी सरकार से इस्तीफा दे चुके हैं। इससे पहले वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा था कि आंध्र प्रदेश के लिए वित्तीय आवंटन बढ़ाया जा सकता है, लेकिन उसे विशेष राज्य का दर्जा देना संभव नहीं है।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने शिरोमणि अकाली दल के नेता बिक्रम मजीठिया पर लगाए गए आरोपों के लिए माफी मांग ली है। पूर्व कैबिनेट मंत्री पर ये आरोप उन्होंने पंजाब चुनाव के दौरान लगाए थे। उन्होंने बिक्रम मजीठिया को ड्रग तस्करों का सरगना कहा था।
अरविंद केजरीवाल का तब यह भी कहना था कि पंजाब में आम आदमी पार्टी की सरकार बनी तो एक महीने के भीतर मजीठिया जेल में होंगे, लेकिन अब उन्होंने कहा है कि उनके द्वारा लगाए गए सभी आरोप बेबुनियाद निकले, इसलिए वे माफी मांगते हैं। उधर विक्रम मजीठिया ने भी केजरीवाल को माफ करने की बात कही है। उन्होंने ये भी कहा है कि दिल्ली के मुख्यमंत्री के खिलाफ दायर मानहानि का मुकदमा अब वापस ले लिया जाएगा। आम आदमी पार्टी के नेताओं पर मानहानि के करीब 20 मुकदमे चल रहे हैं। इनमें से एक केंद्रीय वित्त मंत्री अरुण जेटली ने भी दायर किया है। माना जा रहा है कि केजरीवाल अब अरुण जेटली से भी माफी मांग सकते हैं।
तमिलनाडु में एक और राजनीतिक दल बन गया है। एआईएडीएमके के बागी नेता टीटीवी दिनाकरन ने अपनी अलग पार्टी बना ली है। उनकी पार्टी का नाम अम्मा मक्कल मुनेत्र कड़गम होगा।
पार्टी की लॉन्चिंग के मौके पर दिनाकरन ने इसका झंडा भी जारी किया। इसमें तमिलनाडु की पूर्व मुख्यमंत्री जयललिता की तस्वीर बनी हुई है। जयललिता के निधन के बाद उनकी सीट पर हुए उपचुनाव में दिनाकरन ने बतौर निर्दलीय उम्मीदवार जीत हासिल की थी। दिनाकरन का कहना है कि एआईएडीएमके पर चंद लोगों ने कब्जा कर रखा है, इसलिए उन्होंने नई पार्टी बनाई है। तमिलनाडु में दिनाकरन से पहले कमल हासन भी अपनी पार्टी बनाने की घोषणा कर चुके हैं। तमिल फ़िल्मों के एक और सुपरस्टार रजनीकांत भी हाल ही में राजनीति में उतरने का ऐलान कर चुके हैं।
अब हरियाणा ने भी छोटी बच्चियों के साथ बलात्कार के लिए फांसी की सजा की व्यवस्था कर दी है। गुरुवार को यहाँ की विधानसभा ने एक संशोधन विधेयक पारित किया। इसमें 12 साल या इससे कम उम्र की लड़कियों के साथ बलात्कार के दोषियों को मौत की सजा का प्रावधान है।
विधानसभा ने यह विधेयक सर्वसम्मति से पारित किया। इससे पहले राजस्थान और मध्य प्रदेश भी ऐसा विधेयक पारित कर चुके हैं। इसी साल जनवरी में हरियाणा में 10 दिन के भीतर बलात्कार की 10 घटनाएँ सामने आई थी। इसके बाद महिलाओं की सुरक्षा को लेकर राज्य की मनोहर लाल खट्टर सरकार को तीखी आलोचना का सामना करना पड़ा था।
सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे हैं दिनमान और अब अंतर्राष्ट्रीय समाचार। रूस पर दबाव बनाने की ब्रिटेन की कवायद में अब अमेरिका, जर्मनी और फ्रांस उसके साथ आ गए हैं। गुरुवार को इन चारों देशों के प्रमुखों ने एक असाधारण कदम उठाते हुए एक संयुक्त बयान जारी किया।
इस बयान में एक रूसी जासूस को ब्रिटेन में मारने की कोशिश के लिए रूस को जिम्मेदार ठहराया गया है। साथ ही इसे ब्रिटेन की संप्रभुता और अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का उल्लंघन भी बताया गया है। यह घटना चार मार्च की है और इसके चलते ब्रिटेन रूस के 23 राजनयिकों को देश से निष्कासित कर चुका है। ब्रिटिश प्रधानमंत्री टेरेसा मे ने बुधवार को यह भी कहा था कि रूस से सारे उच्च स्तरीय संपर्क फ़िलहाल खत्म किए जा रहे हैं। उधर रूस ने इस मामले में जैसे को तैसा जवाब देने की बात कही है।
सत्याग्रह डॉट कॉम पर आप देख रहे थे दिनमान। कल इसी समय आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।